नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। पूरे दिन यानी कि आज 20 फरवरी को उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती परीक्षा के बारे में लखनऊ खंडपीठ में क्या-क्या सुनवाई हुई और अगली डेट कब लगी है, पूरे दिन की अपडेट के साथ मैं gyan prakash आपकी सेवा में हाजिर हूँ। फ्रेंड्स, 18 फरवरी को जब इसकी सुनवाई अंतिम बार हुई थी, यानी कि आज उसके आगे की सुनवाई हुई, तो 18 फरवरी को जज साहब एक बात को लेकर काफ़ी ऊहापोह की स्थिति में थे। उन्होंने सरकारी वकील प्रशांत चंद्रा जी, जो कि सरकार का पक्ष रख रहे हैं, उनसे पूछा गया था कि पेज नंबर 43 के ऊपर पेज नंबर 44 को क्यों चिपकाया गया है। जज साहब जानना चाहते थे कि पेज नंबर 43 पर क्या लिखा गया है और अगर प्रशांत चंद्रा जी यानी कि सरकारी वकील इसको स्पष्ट नहीं करेंगे तो इसकी फोरेंसिक जांच भी हो सकती है। निश्चित रूप से अगर इसकी फोरेंसिक जांच होती तो मामला और भी उलझता, लेकिन अच्छी बात यह रही कि प्रशांत चंद्रा जी अपनी बात को रखने में सफल रहे। उन्होंने जज साहब को यह समझाने में सफलता हासिल कर ली कि पेज नंबर 43 और 44 विवादित नहीं है। उन्होंने 43 और 44 को स्पष्ट रूप से जज साहब के सामने रखा और यह मुद्दा समाप्त हो गया। हालांकि पूरे दिन इसकी सुनवाई होती रही और उपेंद्र नाथ मिश्रा जो कि याची पक्ष के वकील हैं, इसी के साथ साथ अनिल तिवारी जी जो कि 60-65 के पक्ष में अपना रख रहे हैं अपना पक्ष, तो काफ़ी इसमें बहस हुई। मामला कभी कटाव से इतर उठकर इधर उधर ही जाता रहा। बीएड को क्यों शामिल किया गया, यह मत-, ये मुद्दा भी सामने आया और इसी के साथ साथ बीटीसी के बारे में भी, उनके भारांक के बारे में, शिक्षा मित्रों को जो क-, भारांक दिया जा रहा है उसके बारे में और भी बहुत सारी चीज़ें रहीं जिसके बारे में यहाँ पर बहस चलती रही। मिला जुला कर चार बज के अट्ठाईस मिनट पे जज साहब ने यह कहा कि अभी भी इस पूरी भर्ती में बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको सुना जाना शेष है और इसलिए आज ये जो सुनवाई होगी वो कंप्लीट नहीं हो पाएगी। अगली सुनवाई के लिए कल की डेट उन्होंने लगाई है, यानी कि 21 फरवरी की डेट लगाई गई है। दिन में 3 बजे से फिर से सुनवाई होगी। यानी कि आज भी कोई भी बहुत ही अच्छा निष्कर्ष निकल के सामने नहीं आया। ये भर्ती अभी किस करवट जाने वाली है ये बिल्कुल स्पष्ट नहीं हो सका है, क्योंकि हर पक्ष बहुत जोरदार तरीके से अपनी पैरवी को रख रहा है और अगर आप किसी ग्रुप विशेष में जुड़े हुए हैं तो निश्चित रूप से हर ग्रुप अपनी जीत के प्रति लगभग आश्वस्त नजर आता है। लेकिन यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। निश्चित रूप से और निष्पक्ष रूप से अगर ये कहा जाए तो जब तक फाइनल जजमेंट सामने नहीं आता है तब तक ये भर्ती किस करवट बैठने वाली है, किसके पक्ष में जाने वाली है, ये कहा नहीं जा सकता। तो मिला जुला कर इंतजार करना ही सबसे श्रेयस्कर रहेगा। और हालांकि एक बात मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि बीएड वाले पूरी तरह से सुरक्षित हैं इस भर्ती में और आगे चलकर उनको कोई भी मतलब कि केस करके प्राथमिक शिक्षक बनने से रोका नहीं जा सकेगा। यानी कि कुल मिला जुलाकर बीएड वाले निश्चिंत रहें। इसी के साथ साथ कट ऑफ का जो प्रकरण है इस पर भी कुछ भी स्पष्ट रूप से भी कहा नहीं जा सकता है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की अपडेट।
ऑल ओवर बस इतना ही कहा जा सकता है कि अभी केस के बारे में कुछ भी कहना संभव नहीं है। कल इसकी जो है आगे की सुनवाई होगी और अब यहाँ पर यह भी स्पष्ट रूप से ये नहीं कहा जा सकता कि कल इसकी फाइनल हियरिंग होगी या फिर डेट आगे बढ़ेगी, क्योंकि पिछली कई तारीखों से यही लग रहा था कि हो सकता है कि कल या परसों में इस पूरे प्रकरण की का जो पटाक्षेप है वो हो जाए, लेकिन ऐसा प्रतीत नहीं होता है। तो आगे जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी उसको लेकर आपकी सेवा में हाजिर रहूंगा। चैनल पर अगर पहली बार हैं चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।